Hello everyone, welcome back to the channel Dinesh sir live study. अगर आप आने वाले 2023 के फरवरी में BOARD EXAM देने वाले हैं 12वीं की, या तो आप 2022 के अंदर कम मार्क्स लाए थे और इंप्रूवमेंट एग्जाम देना चाहते हैं या रिपीटर्स एग्जाम देना चाहते हैं 12वीं की BOARD EXAM MaharashtraBoard से, तो आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी शेयर करने वाले हैं इस वीडियो में। बच्चों, जो MaharashtraBoard है उसमें जो एग्जाम होती है BOARD EXAM के लिए एक एग्जाम फॉर्म भरना पड़ता है, भले वो 10वीं हो या 12वीं। तो फिलहाल 12वीं के बच्चों के लिए ये जो एग्जाम की फॉर्म फिलिंग है उसकी डेट रिलीज हो चुकी है। आने वाले 1 अक्टूबर से लेके 15-20 दिनों तक ये फॉर्म फिलिंग उनके जूनियर कॉलेजेस के ऑफिस के जरिए होने वाली है। तो अगर आप इस फरवरी में BOARD EXAM देने वाले हैं या पिछले साल के स्टूडेंट हो या रेगुलर स्टूडेंट हो, तो आपके लिए ये एग्जाम फॉर्म भरना बहुत जरूरी है। ये एग्जाम फॉर्म भरने के बाद ही आपका हॉल टिकट जनरेट होगा और आप BOARD EXAM दे पाएंगे। तो आओ चलो MaharashtraBoard की वेबसाइट पर चलते हैं और क्या इंफॉर्मेशन आई है वो देखते हैं। अगर आप लेटेस्ट नोटिफिकेशन में आते हैं तो आपको दिखाई देता है यहाँ पर ये ट्वेल्थ ऑनलाइन, यहाँ पर देखेंगे ट्वेल्थ ऑनलाइन आवेदन पत्र फरवरी भरने बाबत, ये जो दिखेगा यहाँ पर उसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक प्रकटन यानी सर्कुलर आ जाता है। सर्कुलर क्या कहता है कि ये फॉर्म जो है ऑनलाइन भरना पड़ता है। ये जो फॉर्म है वो ऑनलाइन भरना पड़ता है। दो तरीके से फॉर्म भरा जाता है। एक होता है रेगुलर नियमित शुल्क, यानी रेगुलर फीस के साथ एक डेट होती है, उस डेट तक आपको फाइन नहीं लगता, लेट फीस नहीं लगती, और अगर आपने उस डेट तक नहीं भरा तो उसके बाद लगभग एक हफ्ते 10 दिन का ग्रेस पीरियड होता है, लेट फीस के साथ भी बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। इस एग्जाम फी एग्जाम फॉर्म की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको डेट दिखाई दे रही है 1 अक्टूबर 2022 से लेके 21 अक्टूबर 2022। तो अगर आप ये एग्जाम देने वाले हैं तो आपको एक परीक्षा का फॉर्म भरना है, एग्जाम का फॉर्म भरना है। ये जो एग्जाम फॉर्म है बच्चों, <clears throat> ये 1 अक्टूबर से इसकी ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होने वाली है। यहाँ पर बता दूं आपको, 1 अक्टूबर 2022 से इसकी फॉर्म फिलिंग चालू होगी, 21 अक्टूबर 2022 तक ये फॉर्म फिलिंग होगी। बट ये फॉर्म कौन भरेगा? आप खुद नहीं भर सकते। आप खुद चाहेंगे कि लैपटॉप या कंप्यूटर से मैं फॉर्म भरूं, अप्लाई करूं, वो नहीं होता। ये जो है आपके जो जूनियर कॉलेज के जो क्लर्क होते हैं ऑफिस में, जो भी आ, जो भी होंगे ऑफिस में कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, वो भरेंगे कंप्यूटर के जरिए ऑनलाइन भरने वाले। तो आपको क्या करना, आपका रोल क्या है? आपके ऑफिस से, आपके कॉलेज से एक नोटिफिकेशन आपको दिया जाएगा आपके व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए या नोटिस के जरिए कि आपकी फॉर्म फिलिंग चालू हो गई है, 1 अक्टूबर से ये शुरू होने वाला है। तो आपकी जो कुछ बेसिक डिटेल होती है, एक प्रिंट आउट आपको देंगे, बोलेंगे इसे भर के दे दो, अपना नाम वगैरह। जैसे इनका ऑनलाइन के अंदर जो डिटेल भरनी होती है उसका एक प्रोफार्मा होता है, वो चीज़ें भर के देनी होती है।
दूसरा उसमें आपका आधार कार्ड वगैरह लगेगा, आधार नंबर, एड्रेस आपका, फुल नेम, अगर आपका कोई कास्ट वगैरह है तो कास्ट की डिटेल लगेगी। तो ये सारी डिटेल जो है वहां भरनी पड़ती है। ओके, बैंक अकाउंट डिटेल भी रेयर केस में मांगा जा सकता है, हमेशा ही बैंक डिटेल मांगेंगे ऐसा नहीं है। तो आपके नोटिस में जो भी आपसे चीजें मांगी जाए वो दे दें। एक सादा फॉर्मेट देंगे जिसमें बोलेंगे आप पेन से भर दो, वो भर के आप दे देंगे। ओके, हो सकता है आपके दसवीं के रिजल्ट की जेरोक्स मांगी जाए, ओके, एलसी की जेरोक्स या ग्यारहवीं वगैरह का भी जरूरत नहीं होता है उतना, ग्यारहवीं के रिजल्ट का जरूरत नहीं, जरूरत नहीं होता आपके पास है या नहीं है, तो एक्चुअल में कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं होती है। ये जब फॉर्म फिलिंग किया जाता है तो मैं खुद जैसे फॉर्म फिलिंग करता हूँ तो हमें सिर्फ जो पोर्टल खोलना होता है, आपका ऑलरेडी हमारे समझो जूनियर कॉलेज में एडमिशन हुआ है तो एक सरल डेटाबेस होता है, यहाँ पर दिखा दूं, आप देखेंगे यहाँ पर एक सरल डेटाबेस होता है, हर एक का एक सरल यू यूआईडी होता है, सरल आईडी होता है। तो आपका ऑलरेडी जो है जूनियर कॉलेज में एनरोलमेंट हुआ रहता है, तो आपकी सरल आईडी जैसे ही हम फॉर्म भरते समय एंटर करते हैं तो आपकी बहुत सारी डिटेल जो है ऑटोमेटिक आ जाती है। ओके, ऐसे में बोर्ड को हमें कोई ज्यादा डॉक्यूमेंट्स देना नहीं पड़ता है कॉलेज की तरफ से। अपने पास रखने के लिए जो है डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे जा सकते हैं। अब ये जो डिटेल है भरनी है एक अक्टूबर से इक्कीस अक्टूबर तक भरी जाएगी। ये कौन भरेगा? कॉलेज का ऑफिस स्टाफ भरेगा। तो आपसे अभी से ही वो पूरे डॉक्यूमेंट्स हो सकता है आपसे पहले ही मांग लिए पिछले महीने में या पिछले हफ्ते में, अगर नहीं मांगे हैं तो अब मांगेंगे। अब ये फॉर्म भरने के लिए आपसे सारे डॉक्यूमेंट वो अलग तारीख आपको देंगे कि भाई चार अक्टूबर तक, पांच अक्टूबर तक या छः सात अक्टूबर तक सब डॉक्यूमेंट दे दो, दो अक्टूबर तक दे दो। वो सारा आपका डॉक्यूमेंट लेके जो ऑफिस स्टाफ है वो खुद कंप्यूटर पे बैठ के जो है आपकी सारी डिटेल सभी, समझो एक कॉलेज है उसमें दो सौ बच्चे हैं तो वो दो सौ बच्चे के फॉर्म भरने की जवाबदारी कॉलेज स्टाफ की होती है। फिर वो क्या करते हैं, एक नोटिस निकाल के आपसे सारा डॉक्यूमेंट या डेटा ले लेंगे, फॉर्म भरा के ले लेंगे और फिर एक्चुअल फॉर्म फिलिंग वो कंप्यूटर पे करते हैं, ऑनलाइन वेबसाइट जो है MaharashtraBoard की उस पर। अब इसमें क्या होता है कि फॉर्म फिलिंग की फीस भरनी होती है, एग्जाम फॉर्म की फीस होती है कि आप एग्जाम दे रहे हैं तो आपके एग्जाम के लिए फीस होती है। साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स अलग अलग कैटेगरी के लिए, किसी को प्रैक्टिकल है नहीं है, किसी को टेक्निकल सब्जेक्ट है नहीं है, किसी को IT subject है नहीं है, उसके हिसाब से ये जो फीस है एग्जाम फीस पाँच सौ रुपये से एक हज़ार तक की फीस हो सकती है। तो आपके कॉलेज जो है उतना डिमांड करेंगे कि भाई आपका एग्जाम फॉर्म भरने के लिए हमें फीस भरनी है, तो एक्चुअल में फीस बहुत ज़्यादा नहीं होती, साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये तक ही होती है। बट कभी कभी सब्जेक्ट के हिसाब से भी फीस वेरी करती है। इंप्रूवमेंट वाले जो बच्चे उनकी फीस थोड़ा सा बारह सौ चौदह सौ तक होती है, नहीं तो रेगुलर फीस जो है पाँच सौ से छः सौ के करीब होती है। बट कॉलेज वाले अपने हिसाब से आपसे पैसा मांगेंगे, कोई बात नहीं है। अब आपका कॉलेज जो है, आपके ऑफिस स्टाफ जो है वो आपका फॉर्म इस डेट तक ऑनलाइन भर सकते हैं, उसके बाद ऑनलाइन लिंक बंद हो जाती है।
अब कोई बच्चे ऐसे हैं जो इंप्रूवमेंट वाले बच्चे हैं, जो इंप्रूवमेंट एग्जाम देना चाहते हैं, श्रेणी सुधार परीक्षा, जो पिछले साल परीक्षा दिए थे बट उनको कम मार्क्स आए थे, वो ज्यादा मार्क्स लाना चाहते हैं। कुछ बच्चे आईटीआई वाले बच्चे होते हैं, ट्रांसफर ऑफ क्रेडिट लेना चाहते हैं। कुछ प्राइवेट स्टूडेंट होते हैं जो सत्रह नंबर का फॉर्म भरे, कुछ रिपीटर स्टूडेंट होते हैं, कुछ वोकेशनल स्ट्रीम वाले होते हैं, उनकी जो फॉर्म फिलिंग है ऑनलाइन तरीके से चालू होगी, वो ये खत्म होने के बाद 22 अक्टूबर से 5 नवंबर तक होगी। लेकिन आपको बता दूं कि 20 अक्टूबर से मैक्सिमम महाराष्ट्र में जो है दिवाली वैकेशन चालू हो रहा है, तो 20 अक्टूबर से दिवाली वैकेशन चालू होगा तो 7, 8, 9 नवंबर तक रहने वाला है। तो ये भी डेटा जो है आपका अभी मांग लिया जाएगा, अगर आप रिपीटर हैं, क्लास इंप्रूवमेंट है, पिछले साल के बच्चे, आईटीआई के, वोकेशनल के, ताकि जो कॉलेज स्टाफ है वो वैकेशन में भी आके आपका जो है फॉर्म भर सके। ओके, तो इस तरह से है। तो यहाँ पर और कुछ नई बात नहीं। यहाँ पर क्या है, रेगुलर फीस के साथ ही फॉर्म भरना। यहाँ पर एक लाइन दी हुई है, आप देखेंगे कि नियमित शुल्काने आवेदन भरावे आवेदन पत्रे भरावच्या भरावयाच्या तारखांमध्ये कोणतीही मुदतवाढ देण्यात येणार नाही। मतलब ये जो डेट है बढ़ेगा नहीं, ऐसा इन्होंने बोला है, बट एक्चुअल में क्या होता है कि ये जो डेट यहाँ पर आपको दिख रही है, ये जो डेट दिख रही है, इसके बाद लेट फीस के साथ फॉर्म फिलिंग चालू होता है, जहां पर बच्चे कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट भर के फिफ्टी रुपीज या हंड्रेड रुपीज भर के कुछ तारीख तक या चार पांच दिन या एक हफ्ते के अंदर ही जो है फॉर्म भर सकते हैं। आपकी कॉलेज जो है आपका पैसा कलेक्ट करते हैं, हर बच्चे का समझो पाँच पाँच सौ छः छः सौ रुपया जमा करते हैं। वो खुद क्या करते हैं, बोर्ड का जो अकाउंट होता है वहां पर उस अकाउंट में आरटीजीएस या एनईएफटी के जरिए बोर्ड को कॉलेज के इंडेक्स नंबर से पैसा भेज देते हैं। तो आपकी फीस बोर्ड में जो है कलेक्टिव फॉर्म में जमा होती है। हर बच्चे की एक एक तरह से फीस नहीं जाती, पूरे कॉलेज में समझो 200 बच्चे हैं, 200 बच्चे का जो भी फीस कलेक्शन होगा उसमें से हर बच्चे के हिसाब से जो भी पैसा बनता है बोर्ड के लिए वो बोर्ड में भेज दिया जाता है ऑनलाइन। और फिर कॉलेज को बोला गया है कि उसका जो चलन है ऑनलाइन जो आपने ट्रांसफर किया उसका यूटीआर नंबर वगैरह है वो जमा करना है बोर्ड में। तो ये डिटेल हो गई। अब क्या ये बहुत जरूरी है? यस, ये बहुत जरूरी है। जिसका ये एग्जाम भरा जाएगा एग्जाम फॉर्म, वो ही एग्जाम में बैठ पाएगा, उसका ही हॉल टिकट जनरेट होगा। बहुत सारे बच्चे बार बार मुझे कमेंट कर रहे थे पिछले एक दो महीने से कि सर हम इंप्रूवमेंट एग्जाम देना चाहते हैं 2022 के बच्चे, तो हमारा फॉर्म कब भरना है? तो बस यही तुम्हारा फॉर्म है बच्चों, इसी के अंदर तुमको फॉर्म भरना है। तुम्हारी इंप्रूवमेंट वालों की जो डेट है याद रखो, रिपीटर इंप्रूवमेंट की जो 22 अक्टूबर डेट है, 22 अक्टूबर से 5 नवंबर। बट आप कॉलेज में जाके अपना डॉक्यूमेंट्स और कुछ पैसे जो उनके बनते हैं वो दे के रखो, तो जब भी डेट खुलेगा वो खुद ही भर देंगे। आपको ऐसा नहीं कि उसी तारीख को जाना है, आप पहले से ही जो कॉलेज ऑफिस में जो बंदा फॉर्म भरता है, एक को जिम्मेदारी दी गई होती है, उनको दे के रखो। तो ये एग्जाम फॉर्म हो गया, ये भर के रखो, इससे ही आपका हॉल टिकट जनरेट होगा। तो बस यही जानकारी इस वीडियो में। All the best everyone for your exam. Channel पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने कॉलेजेस के ग्रुप में अपने दोस्तों को शेयर जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye everyone.